गुड इवनिंग एवरीवन। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेव एंड oscillation में पार्ट नंबर 2, जहां पर हमने बताया था कि जो पार्टिकल के मोशन होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, जिसमें सबसे लास्ट मोशन था वाइब्रेशनल मोशन या फिर oscillation. अब उसी के आगे हम पढ़ने वाले हैं कि जो वाइब्रेशन मोशन होता है उसी में एक Harmonic मोशन आता है जो कि स्पेशल केस होता है। इस Harmonic मोशन को ही हम कहते हैं periodic oscillation. ठीक है, Periodic वाइब्रेशन कहो, periodic oscillation कहो, या फिर Harmonic वाइब्रेशन कहो, या फिर harmonic oscillation कहो, सब सेम है। ठीक है, इसको ज़रा समझते हैं। जैसे मान लो कोई पार्टिकल है, ठीक है, जैसे ये सन है, ये पृथ्वी है और ये सन है। पृथ्वी आपको पता है कि सन के अराउंड क्या करता है, रिवॉल्व करता है, इस पाथ पर रिवॉल्यूशन ऐसे करता है। तो ये क्या करता है, अपने पाथ को बार बार रिपीट करता है किसी फिक्स्ड टाइम में। ठीक है, इसी को कहते हैं Harmonic मोशन या फिर periodic oscillation, harmonic oscillation और periodic oscillation. तो इसकी डेफिनेशन आप कैसे दोगे, कहोगे एन oscillation, यानी कि oscillation होना ज़रूरी है, यानी कि वाइब्रेशन होना ज़रूरी है। An oscillation in which particle repeated their motion in same path, यानी कि एक ही पाथ पर वो बार बार अपने आप को रिपीट करे, ऐसे मोशन को या फिर ऐसे oscillation को हम कहते हैं Harmonic और periodic oscillation. ठीक है, डेफिनेशन आप यहाँ से लिख सकते हो। इसके कुछ अदर एग्जाम्पल हैं, जैसे कि रॉकिंग चेयर। आपको पता है कि एक चेयर ऐसे होता है, ठीक है, आप, आप किसी भी इंस्टीट्यूट वगैरह में आप देखते होगे, और ये क्या करता है, अपने जगह पे एक्सिस पे ऐसे रोटेट कर सकता है, ऐसे रोटेट करता है, रॉकिंग चेयर हो गया। फिर अ बाउंसिंग बॉल, जैसे आप बॉल को किसी ज़मीन पर पटक दो तो क्या ये क्या करेगा, अपने इसी पाथ को बार बार फॉलो करेगा। ये ये भी मोशन जो है वो क्या किस में आएगा, harmonic oscillation, यानी कि सेम पाथ को क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है। या फिर ट्यूनिंग फोर्क का वाइब्रेशन, देखो ये होता है ट्यूनिंग फोर्क, ऐसा कोई स्ट्रक्चर होता है, ये आयरन की रॉड आप ले सकते हो, ये आयरन की रॉड है। इस पर क्या करो, आप इस पर किसी तरीके से प्रहार करो, ठीक है, जब इस पर हम टच करेंगे तो इसमें वाइब्रेशन होगा और वो वाइब्रेशन भी होगा harmonic oscillation. या फिर ये एग्जांपल तो आपने देख ही लिया, earth in its orbit around sun, sun के अराउंड जो ऑर्बिट करता है उसका मोशन। या फिर वाटर वेव, जैसे पानी में आप क्या करते हो, कंकड़ फेंकते हो तो ऐसे वेव जनरेट होती है, तो ये बार बार किसी सेंटर से बार बार निकलती रहती है, तो अपने आप पाथ को क्या करती है, फॉलो करती है, ऐसे बढ़ती जाती है। वो भी किस में आएगा, तो हमारा Harmonic या फिर periodic oscillation में आएगा। ठीक है, अब इसमें कुछ इस कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, जैसे कि जितना भी oscillation होता है, ठीक है, ये जितना भी टाइम लिया जाता है रिपीटेशन या फिर साइकिल में, उसको हम कहते हैं पीरियड, ठीक। और एक यूनिट ऑफ टाइम में जितने नंबर ऑफ साइकिल या फिर नंबर ऑफ पीरियड लिए जाते हैं उसको कहते हैं हम frequency. हालांकि time period और frequency के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन बस आप इतना जानो सिंपली कि जितना रिपीटेशन किया जाता है इंटरवल ऑफ टाइम में उसको कहते हैं पीरियड, और जितना नंबर ऑफ साइकिल किया जाएगा पर यूनिट टाइम में उसको कहते हैं उसकी frequency. जैसे इसके एग्जाम्पल को समझ लो, जैसे जो अर्थ है वो क्या करता है, हमारे सन के अराउंड ऑर्बिट करता है, वन ईयर में कंप्लीट साइकिल पूरा करता है वन ईयर में, तो उसका पीरियड जो हो जाएगा वो वन हो जाएगा, ठीक है। पीरियड कितना हो जाएगा, वन। लेकिन frequency, frequency is one orbit per year, और आपको पता है कि एक साइकिल को भी वन ईयर में और वन साइकिल वन ईयर में कंप्लीट करता है, यानी कि इसकी frequency और इसके ऑर्बिट दोनों जो हैं वो वन ही होंगे। क्लियर है। अब हम मेन अपना जो टॉपिक है, चैप्टर जो है, वो हमारा टॉपिक आ चुका है simple harmonic oscillation, जिसको हम शॉर्ट में S H O कहते हैं कि S H O क्या होता है। तो ध्यान देना, simple harmonic oscillation ये periodic oscillation या फिर harmonic oscillation का एक स्पेशल केस है। इसमें क्या करो आप कि किसी एक बेस से एक बॉब को लटका दो। बॉब जो होता है वो आयरन का एक बॉल होता है, ठीक है, छोटा सा बॉल होता है। इसको क्या करो, एक डिफरेंट हाइट पर ले जाओ और वहाँ से छोड़ दो, तो ये कुछ ऐसा मूव करना शुरू कर देगा, ठीक है, ये ऐसा मूव करेगा। अब इस पार्टिकल को मूव करने के लिए कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन की ज़रूरत होती है, और ये ऐसे मूव करता है कि जो एक्सेलरेशन होता है वो इसके द्वारा जो डिस्टेंस ट्रेवल की जाती है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा उस डिस्टेंस के अपोजिट होता है, यानी कि अगर पार्टिकल इधर मूव कर रहा है तो इसकी टेंडेंसी होगी सेंटर की तरफ जाने की, ठीक है। तो इस तरह के मोशन को हम कहते हैं simple harmonic motion. क्लियर है। जैसे the motion of particle is periodic such that the acceleration of particle is always directly proportional to its displacement but opposite in direction, यानी डायरेक्शन में अपोजिट होना चाहिए from equilibrium position. Equilibrium position यानी कि ऐसा पोजीशन जिसमें वो स्थिर रहे, इन रेस्ट पोजीशन में हो, उसको इक्विलिब्रियम पोजीशन कहते हैं। और always directed towards its equilibrium position, और जो उसका एक्सेलरेशन होता है वो हमेशा एक सेंटर की ओर आने की कोशिश करता है। The motion of particle is said to be simple harmonic motion, और ऐसे ही पार्टिकल के मोशन को हम क्या कहते हैं, simple harmonic oscillation कह देते हैं। क्लियर है। अब इसके कुछ फीचर्स हैं, ये भी जानना ज़रूरी है। जो भी पार्टिकल simple harmonic oscillation करता है, ध्यान दीजिएगा, वो मोशन जो होता है वो Harmonic या फिर Periodic होता है। हमने कहा कि Harmonic या Periodic मोशन का स्पेशल केस है simple harmonic oscillation, यानी मोशन कैसा है, Harmonic या फिर Periodic। और इसमें जो एक्सेलरेशन है वाइब्रेटिंग पार्टिकल का या फिर ऑक्सीलेटिंग पार्टिकल का, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डिस्प्लेसमेंट के। कहाँ से, इक्विलिब्रियम पोजीशन से, लेकिन उसका डायरेक्शन जो होता है वो अपोजिट होता है, ठीक है। और जो रेस्टोरिंग फोर्स यूज़ की जाती है, restoring force developed due to elasticity of medium is bring to particle towards equilibrium position and is directly proportional to displacement. अब देखो इसमें जो ये मोशन ऐसे हो रहा है ये किसी न किसी फोर्स के कारण होता है, और ये जो मीडियम हमने जनरेट किया है इसकी इलास्टिसिटी के कारण होता है, ठीक है, इसकी इलास्टिसिटी के कारण होता है। और ध्यान दीजिएगा ये जब पार्टिकल ऐसे जाती है तो एक फोर्स इसको अंदर की तरफ खींचता है, ठीक है, और उसकी टेंडेंसी क्या होती है कि वो पार्टिकल को यहाँ लाने की हमेशा कोशिश करे, ठीक है। तो वही चीज़ कह रहा है कि ये जो फोर्स होता है उसको हम रेस्टोरिंग फोर्स कहते हैं, और ये कैसे निकलता है, तो मीडियम के इलास्टिसिटी के कारण। और इसकी टेंडेंसी होती है कि ये पार्टिकल को कहाँ लाने की कोशिश करेगा, इक्विलिब्रियम पोजीशन की ओर। लेकिन ध्यान दीजिएगा इसका भी जो डायरेक्शन होता है, सॉरी, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट होगा, मतलब जितना दूर जाएगा, जितना दूर जाएगा वो फोर्स उतना ही बढ़ता जाएगा, ठीक है, जितना दूर जाएगा फोर्स उतना बढ़ता जाएगा, जितना पास आएगा फोर्स उतना कम होगा। क्लियर है। अब कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं simple harmonic oscillation के। जैसा कि सबसे फेमस एग्जांपल है motion of bob of simple pendulum. ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर है ये सिंपल पेंडुलम का स्ट्रक्चर है। क्लियर है। एक ऐसा अरेंजमेंट जिसमें फिक्स रिजिड बॉडी होती है, उसके थ्रू एक, एक जो स्ट्रिप होती है या रस्सी कह लो, उसके थ्रू हम क्या करते हैं, बॉब को लटका देते हैं और ऐसे मूव कराना शुरू कर देते हैं। तो ये जो मूवमेंट होती है इसको ही हम कहते हैं simple harmonic oscillation. और इस पूरे के पूरे अरेंजमेंट को क्या कहते हैं, सिंपल पेंडुलम, ठीक है। तो इसके मोशन को हम क्या कहेंगे, simple harmonic मोशन का oscillation, या फिर the mass, the motion of mass attach to a spring. ऐसा कुछ अरेंजमेंट आप देखने को मिल जाएगा कि किसी भी एक बेस से आप क्या करो, स्प्रिंग के थ्रू किसी ऑब्जेक्ट को ऐसे लटका दो और इसको खींचो नीचे की तरफ। जब नीचे की तरफ, ये बताओ ये रेस्ट पोजीशन में होगा तो ये इसका क्या होगा, रेस्ट पोजीशन यानी इक्विलिब्रियम पोजीशन है। अब जब इसको खींच के छोड़ेंगे तो ये कुछ इस तरह का मूवमेंट करना शुरू कर देगा, इस तरह का मूवमेंट करेगा, ठीक है, एक ही, एक ही पाथ पर। तो इसका भी जो मोशन होगा वो एग्जाम्पल हो जाएगा किसका, simple harmonic oscillation का। फिर तीसरा एग्जाम्पल है up and down motion of wooden block partially immersed. ऐसा पानी है, वाटर है, ठीक है, इसमें क्या करते हैं हम एक वुडन ब्लॉक को ऐसे आधा डुबा कर छोड़ देते हैं, पार्शियली इमर्ज्ड करा देते हैं, और इसको नीचे प्रेस करो, प्रेस करके छोड़ दो, तो ये जो रेस्ट पोजीशन यानी जब वुडन ब्लॉक जो रेस्ट पोजीशन में यानी मूवमेंट नहीं होता है उसको कहते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन। और जब नीचे प्रेस करेंगे तो ये कुछ ऐसा मूव करना शुरू कर देगा, अप एंड डाउन, ठीक है। तो यही मोशन जो होगा, ये जो मूवमेंट होगी उसकी, ये कहलाएगी simple harmonic oscillation की, ठीक है। अब जब ये पार्टिकल मूव मूवमेंट कर रही है, ये जो पार्टिकल जो मूवमेंट कर रही है, ठीक है, ये मैं इसको मिटा देता हूँ, ये जो पार्टिकल मूवमेंट की है इसमें कुछ और भी टर्म्स आते हैं, जैसे कि amplitude. देखो amplitude को समझने के लिए ऐसे समझो, वो फिगर को मैंने यहाँ बना दिया है। जब पार्टिकल सिंपल पेंडुलम का जो मूवमेंट होता है, इसमें जो मीन पोजीशन से जितनी भी मैक्सिमम डिस्टेंस ट्रेवल की जाती है ऑब्जेक्ट के द्वारा, इस मैक्सिमम डिस्टेंस को ही हम कहते हैं amplitude, और इसको डिनोट करते हैं कैपिटल ए से, ए फॉर amplitude. यानी इसका amplitude जो है, अभी मूवमेंट ये वाई डिस्टेंस की हुई है तो amplitude हो जाएगा वाई, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन कैसे दोगे? The maximum displacement of a particle executing harmonic oscillation या फिर simple harmonic motion from mean position is called amplitude. उसको क्या कहेंगे? amplitude कहेंगे। यानी कि मीन पोजीशन से जितनी भी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगी ऐसे ऑब्जेक्ट की जो harmonic oscillation कर रहा है, ये harmonic oscillation कर रहा है, उसे ही हम क्या कहेंगे? amplitude कहेंगे। और इसको डिनोट करते हैं कैसे? ए से, और इसकी यूनिट जो होती है वो होती है सेंटीमीटर। क्या होती है? सेंटीमीटर। फिर अगला टर्म जो आता है वो होता है time period. क्या होता है time period? तो ध्यान देना, एक oscillation करने में जित एक oscillation, एक oscillation कहने का मतलब है, ध्यान से समझना, वन oscillation का क्या मतलब है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ पूरी तरीके से। देखो पार्टिकल यहाँ है, यहाँ से पार्टिकल ऊपर गई, फिर पार्टिकल नीचे आ रही है, फिर वापस से मीन पोजीशन पे आ गई। तो ये जो पूरा का पूरा जो पाथ ट्रेवल किया गया है ऑब्जेक्ट के द्वारा, यानी कि ऑक्सीलेटिंग पार्टिकल के द्वारा, इस पूरे पाथ को जब ट्रेवल कर लेगा तो कहा जाएगा पार्टिकल ने वन oscillation पूरा कर लिया, ठीक है। ऑब्जेक्ट ने क्या कर लिया? वन oscillation को कंप्लीट कर लिया। अब इसमें जो टाइम लगा ना, उसको ही हम कहते हैं time period. उसको क्या कहेंगे? Time period. तो the time taken by the particle executing simple harmonic oscillation to complete one oscillation. देखो टर्म आ गया ना वन oscillation, हालांकि पहले पार्ट में मैंने बताया था वन oscillation का क्या मतलब होता है, is called the time period or periodic time. दो नाम है, time period को या फिर periodic टाइम को। अब इसको डिनोट करते हैं टी फॉर टाइम, तो कैपिटल टी से डिनोट करते हैं, और इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे तो इन सेकेंड में, किसमें दिखाएंगे? सेकेंड में। Time period for T in second. अब इसका फॉर्मूला कैसे बनाओगे तो आपको पता है, सिंपल फॉर्मूला, जो टाइम होता है वो इज इक्वल टू होता है डिस्प्लेसमेंट अपान स्पीड और वेलोसिटी, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट अपान वेलोसिटी।
अब चूँकि ये देखो, ये एग्जांपल देखो, सन वाला एग्जांपल देखो, यहाँ सन होता है, यहाँ अर्थ क्या करता है, इसके चारों ओर रिवॉल्यूशन करता है, तो ये बार बार एक ही पथ को फॉलो करता है, उसको ही तो Periodic oscillation कहते हैं। तो ये पूरा का पूरा एक पाथ कितने का होता है, ये होता है टू पाई का, ठीक है, कितने का होता है, टू पाई का। तो यहाँ डिस्टेंस हो जाएगा टू पाई, और चूँकि सर्कुलर पाथ पे ऐसा मूवमेंट होता है तो सर्कुलर पाथ में जो वेलोसिटी होती है उसको हम कहते हैं एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, यानी टू पाई बाई ओमेगा। इसीलिए time period को हमने किससे दिखाया गया है, two pi by omega, where omega क्या है, एंगुलर वेलोसिटी है। क्लियर है, time period समझ में आ गया। अब चलते हैं frequency, और ये आज का हमारा आखिरी टॉपिक होगा। frequency क्या होती है, अब ध्यान देना। अगर मान लो हमने ऑक्सीलेटिंग पार्टिकल को वन सेकेंड दिया है, ठीक है, सिर्फ टाइम कितना दिया है, वन सेकेंड। अब इस वन सेकेंड में वो जितने नंबर ऑफ oscillation करेगी, अब चाहे एक oscillation करे चाहे हज़ार oscillation करे, जितने नंबर ऑफ oscillation करेगी उसको ही हम कहते हैं frequency, यानी कि frequency is equal to number of oscillation in one second. इसको कैसे डेफिनेशन दोगे, the number of oscillation completed by particle, कैसा particle, executing simple harmonic motion, जो simple harmonic oscillation कर रहा हो, इन वन सेकेंड। ये वन सेकेंड बोलना बहुत ज़रूरी है। उसको ही हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम frequency, ठीक है। और इसको किससे डिनोट करते हैं, तो इसको न्यू से डिनोट करते हैं। frequency को कैसे डिनोट करते हैं, न्यू से। और इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, एक्सप्रेस कैसे करेंगे, तो हर्ट्ज में। और हर्ट्ज कहो या फिर सेकेंड इनवर्स कहो। सेकेंड इनवर्स यानी कि सेकेंड पे माइनस वन, इसको कहते हैं सेकेंड इनवर्स, यानी कि वन बाई एस, ठीक है। सेकेंड इनवर्स को क्या कहेंगे, one by S, one by second. तो सेकेंड इनवर्स कहो या इससे डिनोट करो या फिर वन बाई एस कहो, ये हो जाएगा हमारा यूनिट किसकी, frequency की। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। मिलते हैं आपसे आगे, और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक और शेयर भी कर देना ताकि अन्य स्टूडेंट्स को भी इसका फ़ायदा मिल सके।